हम्म, ये क्वीन rearing किट है। हमारी क्वीन सेल बन रहे हैं उसके अंदर, उस बॉक्स के अंदर। जब सेल हमारे तैयार हो जाएँगे तो इस तरह का ये हमारा फ्रेम है। अब हमें करना क्या है, ये वहाँ से हम उसको लेके आएँगे उठा करके और उसको भी यहीं रखेंगे साइड में बराबर में, और इसको भी यहीं बराबर में रखेंगे। अब ये क्या है, ये सारे इस तरह से हमारे इसमें लगे हुए हैं, ठीक। अब इसमें से हम इसको यूँ पकड़ के ये आराम से बाहर के लिए निकल आता है विद इसके, ये इसमें लगा हुआ होता है, इसको हम निकाल लेंगे इस तरह से। ये निकाल निकल गया यहाँ से, इस तरह से इसको खींच लिया और इसका भी डॉट इस तरह से निकाल दिया इसमें से, इस तरह से ये डॉट निकल गया। अभी क्या है, हम सबके ऐसे डॉट निकाल करके यहाँ बाहर रख देंगे एक एक कर करके, जितने भी हैं सारे, जितने हमारे क्वीन सेल उधर जितने में अंडे होंगे उतने हम गिन करके बाहर ही निकाल के रख देंगे। अब वो क्या है, क्वीन सेल जब हम उसका पीछे का स्क्रू खोलने के बाद में इस तरह का क्वीन सेल जिसमें अंडा होगा इसमें रखा हुआ होगा, इसमें रखा हुआ होगा वो अंडा, तो वो उसमें से निकालने के बाद हम उसको यहाँ से निकाल करके ऐसा सीधा रखेंगे आराम से। सीधा जैसे हमने ये रख दिया, अब इसमें अंडा है। अब हमने उसके बाद में ये जो निकाला है इसको इस तरह से उठा करके और ये ऐसे रखे हुए हैं, इसको इसमें लगा देने का। सभी को इस तरह से लगा के बाहर लगाने के बाद में और इसको विद अंडे के साथ ऐसे करके इसमें लगा देना है। इसी तरह से इनमें भी सभी में लगाना है। तो वो क्या है, इस तरह के हो जाएँगे। ये जालों को हम अलग हटा के रख देंगे और फिर इसको ऐसे उठा करके हम उसमें फ्रेम कॉलोनी में डाल देंगे मधुमक्खी के बक्से के अंदर। अब क्या है, वो मधुमक्खी के जब बक्से के अंदर पड़ जाएगा, इसमें जब अंडा दिया हुआ होगा, इसमें अंडा दिया है तो इनमें रानी के लिए मधुमक्खी रॉयल जेली फ़ीड कराना शुरू कर देगी। ये आठ दिन के बाद में इसके ऊपर से यहाँ से वो कवर अपना छोड़ चलाना शुरू कर देगी, इतना बड़ा बना देगी होल जैसा, उसको बंद कर देगी। कैप को बंद करने के बाद में जब वो बंद हो जाएगा आठ दिन के बाद में, तो हम क्या करेंगे फिर इसके लिए जब बंद हो जाएगा इसके लिए फिर आराम से यहाँ से निकालेंगे इस तरह से और उसको इस तरह से इसमें चढ़ा देंगे, इस तरह से, इस तरह से चढ़ा करके बंद कर देंगे और उसी में पड़े रहने देंगे। सभी में इस तरह से ही कर देंगे तो क्या रानी इसमें बंद हो जाएगी, सेल इसके अंदर बंद हो जाएगा। जब रानी काट के सेल निकलेगी तो इसी के अंदर घूमती रहेगी, ये मक्खियाँ उसे मार नहीं पाएंगी। फिर हम किसी भी जिसको भी हमारे लिए देना है, जिस किसी को ये सेल देना है कि हमें फला बक्सा को रानी देनी है, तो उसकी रानी दो तीन दिन पहले रिमूव करके इसको यहाँ से इस तरह से हटाएंगे और उसके फ्रेमों के बीच में इस तरह से रख देंगे और तीसरे दिन इसके लिए हम खोलेंगे। इसमें से रानी निकलेंगे तो रानी मार्च कर जाएगी, अंदर घूमेगी, सारी मक्खियाँ उसी गंध को पहचान जाएंगी और उसको एक्सेप्ट कर लेंगी। तीन चार दिन के बाद में रानी मेट हो जाएगी। फिर हमारा बक्सा।